नमस्ते भाई, कैसे हैं आप सभी लोग। और आप लोगों ने चैनल खोला है Maths Concept King, ये हमारा ऑफिशियल चैनल है और आपने सर्कुलर ट्रैक का, CIRCULAR RACE का कंसेप्ट सीखने के लिए इस चैनल को खोला है, इस वीडियो को ओपन किया है। तो आपको बताना चाहूंगा कि इस वीडियो में CIRCULAR RACE के जितने भी टाइप आज तक एग्जामों में आ चुके हैं, वो किसी भी एग्जाम में, चाहे वो सीडीएस का हो, सीजीएल का हो, सीएचएसएल का हो, मैं सारे करवाऊंगा आपको विद बेस्ट सॉल्यूशन के साथ। और आपको आज के बाद इस टाइप के सवालों में कभी भी कोई जो है दिक्कत नहीं आएगी, चाहे कितना भी कंफ्यूजिंग लैंग्वेज का सवाल क्यों ना आ जाए पेपर में। अभी सीजीएल का प्री के जो पेपर चल रहे हैं, जो हों, सारे एग्जाम होने वाले हैं अभी आगे, उन हर एक एग्जाम में सर्कुलर ट्रैक का जो सवाल हर दूसरी तीसरी Shift में जरूर पूछा जा रहा है, तो आपको जरूर सीखना है। बस आपको शुरू से लेकर आखिर तक ये मेरे दोस्तों पूरी वीडियो देखनी है। इसमें मैं केवल आपको कंसेप्ट नहीं पढ़ाऊंगा, मैं उस पर आपको जितनी भी वैरायटी के सवाल बनते हैं वो मैं आपको प्रैक्टिस भी करवाऊंगा, ठीक है ना। इसके अलावा आपको अपनी तरफ से इस चैप्टर के बारे में कुछ भी पढ़ने की जरूरत नहीं है, ठीक है जी। अच्छा, जो हमारा Telegram Channel है, जो हमारा ऑफिशियल Telegram Channel है, और उस पर सबसे ज्यादा स्टूडेंट हमारे साथ कनेक्टेड हैं, मैथ्स बाय Gagan प्रताप, लगभग साढ़े आठ लाख बच्चे हमारे साथ इस पे जुड़े हुए हैं। आप टेलीग्राम पे जाइए और इस चैनल को आप सभी लोग ज्वाइन कर लीजिए। इसकी पीडीएफ है ना, प्रीवियस ईयर के सवालों का कंपाइलेशन या कोई भी नोटिफिकेशन आपको इसी चैनल पे मिलेगी। दूसरा कि आज Flipkart पर जो हमारी ये बुक है Maths Concept King, इस बुक पर Flipkart ऑफर भी दे रहा है और एक बहुत ही मामूली प्राइस में बुक सभी बच्चों के लिए अवेलेबल है। तो आप इस बुक से अपने कंसेप्ट का रिवीजन कर सकते हैं और यहाँ वीडियो से आप उनको सीख रहे हैं, ठीक है भाई, चलेगा। चलो हम कंसेप्ट की बात करते हैं कि CIRCULAR RACE पे देखिए दो टाइप के सवाल बनते हैं, दो टाइप के। तो पहला इजी टाइप है, वो समझाऊंगा मैंने। देखिए जैसे मेरे प्यारे भाई कि ये एक सर्कुलर ट्रैक है मेरे प्यारे भाई, इस तरीके से ये रास्ता है जो वृत्त की शेप में है। अब यहां से दो बंदे दौड़ना शुरू करते हैं, दो भी बंदे हो सकते हैं, तीन भी हो सकते हैं, चार भी हो सकते हैं, कितने भी हो। इस पॉइंट से तीन बंदे दौड़ना शुरू करते हैं ए बी सी। अब सेम डायरेक्शन में दौड़ते हैं तीनों, सेम डायरेक्शन में ए बी सी। क्लियर है? आप बोलोगे हाँ जी सर। ये एस वन की स्पीड से एस टू की स्पीड से, दो ही लेके मैं आपको समझा देता हूं, ठीक है ना। सेम डायरेक्शन में दौड़ना शुरू करते हैं, एक ही टाइम पे दौड़ना शुरू करते हैं। ऐसा नहीं कि सुबह सात बजे दौड़ रहा है या आठ बजे, नहीं, दोनों बंदे एक ही दिशा में दौड़ना शुरू करते हैं, एक साथ दौड़ना शुरू करते हैं, ठीक है दोस्तों। ये एस वन की स्पीड से एस टू की स्पीड से। तो मैं ये कहना चाहता हूं, time taken to meet for the first time at the starting point, ये कितने टाइम के बाद वापस से दोबारा इसी पॉइंट पर मिलेंगे। भाई हो सकता है बीच में भी कहीं मिले हो, मुझे वो नहीं देखना, मुझे ये जानना है कि दोनों लोग दौड़ना शुरू करते हैं, एक ही टाइम पर चलना शुरू करा, एक ही दिशा में दौड़ रहे हैं, कितने टाइम के बाद ये दोनों लोग वापस से इसी पॉइंट पर आके मिलेंगे, बीच में नहीं मिलना, इसी पॉइंट पर कितने टाइम के बाद जो है आप जहां से दौड़ना शुरू किया है स्टार्टिंग पॉइंट पर वापस कितने समय के बाद मिलेंगे। तो वो जो टाइम होता है उसके लिए आपको एलसीएम लेना पड़ेगा।
भाई सपोज ए जो है एक पूरा चक्कर लगाता है टी वन टाइम में, ए जो है, ये जो बंदा ए है ये पूरा चक्कर लगाने में टी वन समय लेता है इस पूरे सर्कुलर ट्रैक का, और ये बी जो है एक पूरा राउंड लगाने में वो टी टू समय लेता है। तो दोनों लोग ये टी वन समय में एक चक्कर मारेगा, ये टी टू समय में चक्कर मारेगा। चक्कर मारते मारते यहां पर कितने टाइम बाद मिलेंगे दोनों, स्टार्टिंग पॉइंट पर ही वो जो टाइम होगा टी वन और टी टू का एलसीएम होगा। अगर आपको टाइम नहीं दे रखा, आपको दे रखा है कि भाई इस सर्कुलर की परिधि एल है, है भाई इस ट्रैक की जो परिधि है वो एल है, ये लंबाई जो है ये एल है, तो एल परिधि है। पहला बंदा एस वन की स्पीड से दौड़ता है तो पहले बंदे को एक चक्कर मारने में कितना टाइम लगेगा, L upon S one. But time क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन स्पीड। भाई ये पूरी परिधि जो है सर्कुलर ट्रैक की एल है, लंबाई सर्कुलर ट्रैक की एल है, तो पहला बंदा एक चक्कर मारेगा इतने समय में, डिस्टेंस अपॉन स्पीड एस वन है। दूसरा बंदा एक चक्कर मारेगा, भाई डिस्टेंस एल है, एस टू की स्पीड से दौड़ रहा है इतने समय में, तो ये टाइम हो गया। इस टाइम का आपको क्या लेना है, एलसीएम लेना है। चाहे तो दोनों रेसर एक ही दिशा में दौड़ें, चाहे दोनों रेसर विपरीत दिशा में दौड़ें, कंसेप्ट यही रहेगा, कंसेप्ट नहीं बदलने वाला। स्टार्टिंग पॉइंट पर जो आपको टाइम निकालना उसके लिए आपको एलसीएम लेना पड़ेगा। देखिए सवालों से समझाता हूं, ध्यान से सुनेगा। सवाल नंबर वन, इसी साल के एमटीएस के पेपर में लेटेस्ट क्वेश्चन आया, बताओ। एक खेल के मैदान के चारों ओर एक वृत्ताकार पथ है। राहुल को मैदान का एक चक्कर लगाने में पंद्रह मिनट लगते हैं, जबकि अनिल को इसमें अट्ठारह मिनट लगते हैं। मान लीजिए कि वो दोनों एक ही बिंदु से, दोनों लोग एक ही बिंदु से दौड़ना शुरू करे हैं, एक ही समय पर शुरू करते हैं और एक ही दिशा में जाते हैं, समझे, जो वही है। तो पूछा कितने समय, कितने मिनट के बाद वो फिर से स्टार्टिंग पॉइंट पर मिलेंगे। एक ही दिशा में दौड़ रहे हैं, एक ही समय पर दौड़ना शुरू करें, एक ही बिंदु से दौड़ना शुरू करें, कितने टाइम के बाद वो दोनों लोग दोबारा से मिलेंगे? भाई राहुल चक्कर लगाता है पंद्रह मिनट में, अनिल पूरे मैदान का चक्कर लगाता है अठारह मिनट में, तो टाइम होगा वो पंद्रह और अठारह का एलसीएम, यानी कि सीधा का सीधा नब्बे मिनट। पंद्रह और अठारह दोनों से कटने वाली सबसे छोटी संख्या नब्बे मिनट। समझ में आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही। ये देखिएगा सवाल नंबर दो, अलग अलग एग्जाम के सवाल हैं, ये देखिएगा। ए बी सी चलना शुरू करते हैं सेम टाइम पर, सेम पॉइंट से, सेम डायरेक्शन में, एक सर्कुलर ग्राउंड पे दौड़ते हैं। ए एक राउंड पूरा करता है 240 सेकंड में, बी 300 सेकंड में, सी 160 सेकंड में। कितने समय के बाद स्टार्टिंग पॉइंट पर मिलेंगे? तो मुझे इनका एलसीएम लेना है। इनका एलसीएम में बयालीस सेवन तो नहीं आएगा भाई, एक राउंड मारता है 240 सेकंड में, बी मारता है 300 सेकंड में और सी मारता है 160 सेकंड में। तो मुझे लेना है इनका एलसीएम। तो भाई एलसीएम क्या होता है? वह सबसे छोटी संख्या जो इससे भी डिवाइड हो, इससे भी डिवाइड हो, इससे भी डिवाइड हो। अब 43 तो कहीं नहीं है, ये नहीं आ सकता। 41 प्राइम नंबर है, 41 इनमें जब है ही नहीं तो कैसे आएगा? 42 में 7 आता है, 7 भी यहां तीनों में कहीं नहीं, ये भी नहीं आएगा, ये उत्तर होगा।
अगर सॉल्व करना चाहते हैं 240, 300 और 160 का एलसीएम क्या आएगा भैया? 2400 सेकंड। 2400 वह सबसे छोटी संख्या है जो चौबीस, दो सौ चालीस से भी कटेगी 10 बार, 300 से भी 8 बार और 160 से भी जाएगी ये 15 बार। समझ में आया? और 2400 सेकंड को मिनट में कन्वर्ट किया है तो हम 60 से भाग दे देंगे, मिनट आ जाएगा 40 मिनट। ठीक है, ऑप्शन से करने की कोशिश करा करो। ये बताइएगा जी इस सवाल का क्या आंसर होगा, बनाइएगा। तीन बाइक है ए बी सी, वो चलना शुरू करती हैं, रेसिंग करना शुरू करती हैं सेम टाइम पर, सेम पॉइंट से, सेम डायरेक्शन में। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, सेम पॉइंट से सेम डायरेक्शन में, सर्कुलर पाथ पर। एक राउंड पूरा करता है 56 सेकंड में, बी एक राउंड पूरा करता है 48 सेकंड में, जबकि सी एक राउंड पूरा करता है 70 सेकंड में। तो आपसे पूछा है स्टार्टिंग पॉइंट पर कितने टाइम के बाद मिलेंगे, तो आपसे इनका एलसीएम पूछा है। बच्चों आप ना थोड़ा दिमाग लगाया करो, वह छोटी से छोटी संख्या जो इन तीनों से कटती हो। अब 56 में 7 आता है, 70 में 7 आता है, तो 7 से कटने वाला तो टाइम आएगा ही ना, आंसर आएगा सेकंड में, लेकिन मिनट में कन्वर्ट करोगे तो भी 7 का मल्टीपल रहेगा। 7 का मल्टीपल एक ही ऑप्शन है 28 ही आंसर हो जाएगा, करने की जरूरत नहीं है इस सवाल को। ठीक है, तो ऐसे सवालों में बस आप मल्टीपल चेक कर लिया करो, पूरा एलसीएम निकालने की जरूरत ही नहीं है। ठीक है, बात समझ में आई? चलेगा। अब ये सवाल सीडीएस के पेपर का पूछा हुआ है, इसको आप मुझे करके बताइएगा सेम कमेंट सेक्शन में, मुझे हर एक बच्चे का आंसर चाहिए। ये बहुत फेमस सवाल है, हर बार एग्जाम में आता है। चलेगा, अब अगली लैंग्वेज पे जाते हैं। देखिएगा सवाल नंबर है 5। सवाल का सोर्स भी मैं आपको बताता चलूंगा, 2022 के सीजीएल के ही पेपर का पूछा हुआ सवाल है, प्री का जी। एबीसी एक वृत्ताकार ट्रैक पर दौड़ते हैं। एबीसी को एक चक्कर पूरा करने में 6, 8 और 3 मिनट का समय लगता है। यदि वह 5 बजे एक साथ शुरू करते हैं तो इनिशियल पॉइंट पर, स्टार्टिंग पॉइंट पर दोबारा कितने समय के बाद मिलेंगे? भाई एक चक्कर लगाता है 6 मिनट में, बी एक चक्कर लगाता है 8 मिनट में, सी एक चक्कर लगाता है 3 मिनट में। स्टार्टिंग पॉइंट पर वो दोबारा कितने टाइम के बाद मिलेंगे, तो टाइम होगा इनका एलसीएम। अब 6, 8, 3 बड़े छोटे छोटे नंबर, इनका एलसीएम आ जाएगा 24 मिनट। यानी कि 24 मिनट के बाद ये तीनों लोग दोबारा से स्टार्टिंग पॉइंट पर मिलेंगे। तीनों लोगों ने एक साथ 5 बजे चलना शुरू किया था, तो यानी कि पांच बज के चौबीस मिनट पे ये सारे लोग स्टार्टिंग पॉइंट पर दोबारा हाय हेलो करेंगे एक दूसरे से। डी ऑप्शन आंसर हो जाएगा। बताइए क्या तकलीफ है ऐसे सवालों में? एक और क्वेश्चन है ऐसा ही सेम टू सेम, सवाल नंबर 6। इसका आंसर आप मुझे सभी लोग कमेंट करके अभी बताएं। ऐसा ही सवाल है, डाटा चेंज है, खूब मैं आपको प्रैक्टिस करवाऊंगा, इसके अलावा और कुछ नहीं बचेगा जी। आगे चलते हैं, ये बताएगा। अब फिर थोड़ा सा वैरायटी को चेंज करते हैं। 400 मीटर लंबी एक वृत्ताकार दौड़ है, ए और बी एक ही बिंदु से एक ही टाइम पर, ए और बी एक ही पॉइंट से चलना शुरू करते हैं, एक ही समय पर दौड़ना शुरू करते हैं 10 और 16 की स्पीड से।
समान डायरेक्शन में दौड़ते, समान दिशा में दौड़ते हुए ये की पॉइंट्स होते, ढंग से पढ़ा करो। वे आरंभ बिंदु पर पहली बार कितने समय के बाद मिलेंगे, स्टार्टिंग पॉइंट पर कितने टाइम के बाद मिलेंगे, तो टाइम के लिए आपको लेना होगा एलसीएम। अब यहां आपको टाइम तो दिया नहीं है, टाइम निकालना पड़ेगा। देखिए इस, ये जो है 400 मीटर लंबा है, कितने मीटर लंबा रास्ता है, 400 मीटर लंबा सर्कुलर ट्रैक है, ये 400 मीटर लंबा, इसको दौड़ रहे हैं। ए 10 मीटर पर सेकंड की स्पीड से दौड़ता है तो ए को 400 मीटर जाने में कितना समय लगता है, 40 सेकंड। ए जो है एक पूरा राउंड 40 सेकंड में मारता है, जबकि बी को 400 मीटर का पूरा पूरा CIRCULAR RACE दौड़ने में कितना समय लगता है, 16 मीटर पर सेकंड की स्पीड से कितना समय लगेगा, 400 को 16 से भाग करेंगे तो 25, 16 दूनी बत्तीस, हाँ 25 आ जाएगा। तो यानी कि जो आपका आंसर होगा वो 40 और 25 का एलसीएम होगा। 40 और 25 दोनों से कटने वाला नंबर है 200 सेकंड, 40 पंजे और 25 अट्ठे, यानी कि 200 सेकंड इस सवाल का आंसर है। 200 सेकंड के बाद वे दोनों लोग स्टार्टिंग पॉइंट पर दोबारा से मिलेंगे। तो अभी तक जो सवाल तो उनमें टाइम दिया हुआ था, यहां आपको टाइम निकालना पड़ा कि एक चक्कर मारने में ए कितना समय ले रहा है, 40 सेकंड, बी ले रहा है आपका 25 सेकंड। जी ये वाला सवाल करिएगा मेरे दोस्तों, ये बहुत पुराना एसएससी का पूछा हुआ सवाल है, जवाब करके बताइएगा जी इस क्वेश्चन का क्या आंसर है। बनाओ, 5 किलोमीटर की दूरी वाले एक वृत्ताकार पथ पर ए, बी और सी एक साथ एक ही दिशा में एक ही समय पर चलना शुरू करते हैं। ए चलता है 2.5 की स्पीड से, बी चलता है 3 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से, सी 2 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से। स्टार्टिंग पॉइंट पर वो पुनः कितनी देर के बाद मिलेंगे, तो टाइम आपको निकालना है, स्टार्टिंग पॉइंट पर मिलने का आपको लेना पड़ेगा बच्चों एलसीएम। तो एलसीएम क्या आएगा भाई, पहला बंदा 5 किलोमीटर दौड़ता है कितने समय में, 2.5 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से, तो पहला बंदा एक चक्कर कितने समय मारता है, पांच बटे ढाई यानी कि 2 घंटे में, 2 आवर्स में। तो 2 घंटे आगे आप बोलोगे हाँ जी सर 2 घंटे। दूसरा बंदा 5 किलोमीटर का सर्कुलर ट्रैक दौड़ता है, 5 किलोमीटर की दूरी 3 की स्पीड से, तो दूसरा बंदा एक चक्कर मारता है पांच बटे तीन घंटे में। तीसरे बंदे की स्पीड 2 किलोमीटर पर आवर है, 5 किलोमीटर की दूरी कवर करेगा 2 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से पांच बटे दो घंटे में। तो हमने पता लगा लिया कि तीनों लड़के ए, बी और सी एक राउंड लगाने में कितना समय लेते हैं, हम उसका क्या ले लेंगे, समय निकाला डिस्टेंस बटे स्पीड करके इसका एलसीएम ले लेंगे। जी ये सवाल मेरे दोस्तों आपको यहां से करना है और इसमें कुछ भी नहीं है।
तो पांच बटे ढाई आपका दो हो गया, पांच बटे तीन तीन हो गया, पांच बटे दो आपका दो हो गया। अब ये मेरे प्यारे भाई बन चुका है आपका फ्रैक्शन। आपको फ्रैक्शन का एलसीएम लेना है। फ्रैक्शन का एलसीएम लेने का आपको तरीका पता है कि जो इनके अंश है, जो इनके न्यूमरेटर है, जो इनके न्यूमरेटर है दो पांच और पांच, इनका तो आप एलसीएम ले लेंगे, दो पांच पांच का एलसीएम दस, दस घंटे। और जो इनके डिनोमिनेटर, डिनोमिनेटर इनका आप एचसीएफ ले लेंगे, वन थ्री और टू का हाईएस्ट कॉमन फैक्टर वन होता है, यानी कि दस घंटे। टेन आवर इस सवाल का आंसर है। दस घंटे के बाद ये तीनों लोग एक साथ स्टार्टिंग पॉइंट पर मिलेंगे। समझ में आ गया? आप बोलोगे हाँ जी सर समझ में आ गया। फ्रैक्शन का आपको एलसीएम लेना है तो न्यूमरेटर अंश का आप एलसीएम ले लीजिए, डिनोमिनेटर हर का आप एचसीएफ ले लीजिएगा। ये बताएंगे। सवाल नंबर नौ, इस सवाल का क्या आंसर है? बड़ा प्यारा सवाल है मेरे दोस्तों, और ये मैक्सिमम लेवल है, लास्ट क्वेश्चन है इस टाइप का, ठीक है। अब आपको कभी दिक्कत नहीं आएगी इस सवालों में। बनाओ, अनिल, सुनील और रवि एक ही पॉइंट पर, एक ही बिंदु से एक ही समय पर चलना शुरू करते हैं, ठीक है। और मेरे दोस्तों क्लॉकवाइज डायरेक्शन में जाते, दक्षिणावर्त दिशा में चलते हैं, तीन किलोमीटर लंबाई के एक वृत्ताकार पथ पर दौड़ते हैं। वो क्रम से पंद्रह, दस और आठ किलोमीटर पर आवर की स्पीड से दौड़ते हैं। तो अनिल और सुनील के फिर से शुरुआती बिंदु पर फिर से मिलने पर रवि किलोमीटर में कितनी दूरी तय करेगा? सवाल यह है कि जब अनिल और सुनील, भाई ये आपका एक जो है सर्कुलर है रास्ता, कितने का है? तीन किलोमीटर का है, तीन किलोमीटर का है। अब यहां पे मेरे दोस्तों दो बंदे अनिल और सुनील सपोज यहां से दौड़ना शुरू करते हैं, अनिल और सुनील, अनिल और सुनील। बोला है कि जब ये अनिल और सुनील वापस से स्टार्टिंग पॉइंट पर मिलेंगे, यहीं पर मिलेंगे, उतने टाइम में रवि कितनी दूरी तय कर चुका होगा। तो आप ये तो पता लगाओ कि ये जो हमारे अनिल और सुनील हैं स्टार्टिंग पॉइंट पर मिलेंगे कितने समय के बाद। आप बोलोगे हाँ सर पता लगाएंगे। भाई अनिल की जो स्पीड है वो पंद्रह किलोमीटर पर आवर है, सुनील की स्पीड दस किलोमीटर पर आवर है, रवि की स्पीड आठ किलोमीटर पर आवर है। रास्ता कितना है? तीन किलोमीटर का सर्कुलर ट्रैक है। तो अनिल तीन किलोमीटर जाता है पंद्रह किलोमीटर पर आवर की स्पीड से, तीन किलोमीटर की डिस्टेंस पंद्रह किलोमीटर पर आवर की स्पीड से, यानी कि एक बटे पांच घंटा में अनिल एक राउंड मारता है। जबकि सुनील तीन किलोमीटर जाता है मेरे दोस्तों यहां पे दस किलोमीटर पर आवर की स्पीड से, तो सुनील एक राउंड मारता है तीन बटे दस घंटे में। जो टाइम होगा इनका एलसीएम होगा मेरे प्यारे भाई। आप बोलोगे हाँ जी सर।
टाइम इनका एलसीएम आ जाएगा भाई, तीन किलोमीटर पंद्रह किलोमीटर पर आवर की स्पीड से एक बटे पांच घंटे में जाएगा। सुनील तीन किलोमीटर दस किलोमीटर पर आवर की स्पीड से तो तीन बटे दस घंटे में जाएगा। टाइम बराबर डिस्टेंस बटे स्पीड। तो भाई अंश का एलसीएम लेंगे एक और तीन का एलसीएम तीन होता है, और पांच और दस का हाईएस्ट कॉमन फैक्टर लेंगे पांच, यानी कि तीन बटे पांच घंटे आ गया, या फिर पॉइंट सिक्स आवर्स आ गया, पॉइंट सिक्स आवर छत्तीस मिनट, यानी कि अनिल और सुनील पॉइंट सिक्स आवर के बाद स्टार्टिंग पॉइंट पर मिलेंगे। आपसे पूछा इस टाइम में रवि कितनी दूरी तय कर चुका होगा। भाई रवि की जो स्पीड है वो आठ किलोमीटर पर आवर है, आठ किलोमीटर पर आवर। तो रवि पॉइंट छह, भाई डिस्टेंस आपको निकालना है, डिस्टेंस बराबर स्पीड गुणा टाइम। रवि की स्पीड आठ किलोमीटर पर आवर है, रवि पॉइंट छह आवर में पॉइंट छह घंटे में कितनी दूरी चल चुका होगा, आठ छह अड़तालीस, फोर पॉइंट एट किलोमीटर की डिस्टेंस हमारा रवि चल चुका होगा। ए ऑप्शन इस सवाल का आंसर है। कर पाओगे? मुझे लगता है कि अब आप इस टाइप का सवाल कर पाओगे और आपको कभी जीवन में कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। अब यहां से अगली वैरायटी जो सर्कुलर ट्रैक की बनती है वो मैं आपको समझाऊंगा। उससे पहले आपको एक कंसेप्ट जानना पड़ेगा CIRCULAR RACE का, ध्यान सुनिएगा। अभी तक हमने जितने भी सवाल करे हमने ये सीखा कि वो स्टार्टिंग पॉइंट पर दोबारा कितने टाइम के बाद मिलेंगे। अब हमें स्टार्टिंग पॉइंट पर नहीं मिलना है, फर्स्ट टाइम कितने समय के बाद मिलेंगे। बोला है दो रेसर, दो धावक, दो दौड़ने वाले बंदे सेम डायरेक्शन में दौड़ना शुरू करते हैं और ये एक ही दिशा में दौड़ रहे हैं, एक ही दिशा में। रेस की जो टोटल लंबाई है एल है। माना पहले रेसर की स्पीड एस वन है, दूसरे रेसर की स्पीड जो वो एस टू है। तो आपसे पूछा time taken to meet for the first time, ये पहली बार कितने समय के बाद मिलेंगे। मैं मान के चल रहा हूं मेरे दोस्तों कि यहां पे पहले खिलाड़ी की स्पीड जो है वो ज्यादा है दूसरे खिलाड़ी से। ध्यान से सुनिएगा मेरे दोस्त। तो ये सर्कुलर ट्रैक है, इस पे दो खिलाड़ी दौड़ना शुरू करते हैं मेरे प्यारे भाई, ठीक है जी। भाई एक यहां से दौड़ रहा है एस वन की स्पीड से, दूसरा उसके पीछे पीछे आ रहा है एस टू की स्पीड से। दो खिलाड़ी, पहला फास्ट है दूसरा स्लो है। तो कितने समय के बाद वो पहली बार मिलेंगे, फर्स्ट टाइम, कहीं भी मिल सकते, जरूरी नहीं कि स्टार्टिंग पॉइंट पर, कहीं भी, यहां पे, यहां पे, यहां पे, कहीं भी फर्स्ट टाइम ये दौड़ने के बाद पहली बार कितने समय के बाद मिलेंगे। समय बराबर होता है डिस्टेंस बटे रिलेटिव स्पीड। टाइम बराबर, चूंकि यहां पे हम दो खिलाड़ी का आपस में कंपैरिजन दिखा रहे हैं, तो आपस में कंपैरिजन दिखाने के लिए हम लोग क्या लेते हैं बच्चों, रिलेटिव स्पीड का कंसेप्ट इस्तेमाल करते हैं। सर्कुलर ट्रैक की जो लेंथ है वो एल है और रिलेटिव स्पीड सेम डायरेक्शन में है तो S one minus S two होती है, तो L upon S one minus S two time लगेगा। लेकिन अगर ये दोनों खिलाड़ी मेरे प्यारे भाई अपोजिट डायरेक्शन में दौड़ रहे हैं, अपोजिट डायरेक्शन में सर्कुलर ट्रैक है, है भाई, ये खिलाड़ी ए तो दौड़ रहा है इस तरफ एस वन की स्पीड से, दूसरा खिलाड़ी इसी पॉइंट से दौड़ना शुरू किया है बी, लेकिन ये एस टू की स्पीड से।
ये भी S2 की स्पीड से। तो कितने टाइम के बाद ये फर्स्ट टाइम जो है कितने समय के बाद मिलेंगे? फर्स्ट टाइम, फर्स्ट टाइम कितने समय के बाद मिलेंगे? तो टाइम बराबर डिस्टेंस तो एल ही है, रिलेटिव स्पीड है S1 plus S2, opposite direction में विपरीत दिशा में relative speed S1 plus S2 हो जाती है। आप बोलोगे हाँ जी सर। तो एक कंसेप्ट बनता है, इसके अलावा इसमें और कुछ जानने लायक नहीं है। स्क्रीनशॉट ले लीजिए कंसेप्ट का, सभी को समझ में आए। सेम डायरेक्शन में S1 minus S2, opposite direction में S1 plus S2। जी अब इस पे हम बेस सवाल करेंगे। सवाल होगा जी आपके सामने यहां पर 10 नंबर, ये बताइएगा, बिल्कुल लेटेस्ट एग्जाम्स में सवाल आ रहा है। दो दो सात सौ बीस मीटर के एक वृत्ताकार ट्रैक पर दौड़ रहे हैं, उन्होंने एक ही बिंदु से दौड़ना शुरू किया समान दिशा में डेढ़ और साढ़े तीन मीटर पर सेकंड की स्पीड से, समान डायरेक्शन में। कितने समय के बाद वे दूसरी बार एक साथ, फॉर द सेकंड टाइम, कितने समय के बाद वे दूसरी बार एक दूसरे को पार करेंगे? सेकंड टाइम पूछा है। देखिए बच्चों, फर्स्ट टाइम कितने समय के बाद मिलेंगे, जवाब दीजिएगा, जवाब देंगे सभी लोग। फर्स्ट टाइम तो टाइम बराबर डिस्टेंस, दोनों सर्कुलर ट्रैक 720 मीटर का है, upon relative speed, relative speed आ जाएगा भाई सेम डायरेक्शन में S one minus S two दो, यानी कि आ जाएगा मेरे दोस्तों 360 सेकंड। ये देखिए, ये डिस्टेंस मीटर में, स्पीड मीटर पर सेकंड में, तो डायरेक्ट आंसर आपका उसमें आएगा सेकंड्स में, यानी कि 360 सेकंड को 6 मिनट कहते हैं, 60 से भाग करेंगे तो 6 मिनट के बाद ये फर्स्ट टाइम जो है एक दूसरे से मिलेंगे। फिर ये हर 6 मिनट के बाद मेरे दोस्तों मिलते रहेंगे। भाई पहली बार 6 मिनट के बाद मिलेंगे, अगली बार दोबारा 6 मिनट के बाद, फिर हर 6 मिनट के बाद एक दूसरे से मिलते रहेंगे, तो दूसरी बार ही मिलेंगे 12 मिनट के बाद, 6 प्लस 6 12 मिनट के बाद। ठीक है जी, आप बोलोगे हाँ जी सर। जैसे एक सवाल पूछते हैं आपसे, रमेश और नरेश एक ही बिंदु से 1920 मीटर लंबे एक वृत्ताकार पथ पर एक साथ समान दिशा में, कौन सी दिशा में? समान दिशा में 40 और 64 की स्पीड से दौड़ना शुरू करते हैं। स्टार्टिंग से कितने समय के बाद वो पहली बार पथ पर कहीं मिलेंगे, कहीं भी मिल सकते हैं। टाइम आपसे पूछा है, टाइम बराबर डिस्टेंस भी सर्कुलर ट्रैक की लंबाई 1920 मीटर है, सेम डायरेक्शन में चल रहे हैं, relative speed S one minus S two, चालीस और चौंसठ का डिफरेंस 24 हो जाएगा। अभी तो 24 से कितनी बार जाएगा मेरे दोस्तों, चौबीस अट्ठे एक सौ बानवे, तो 80 सेकेंड इस सवाल का आंसर हो जाएगा डायरेक्ट सी ऑप्शन। क्या आप ये सवाल कर पाओगे? आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल करेंगे। ये बताइएगा मेरे दोस्तों। अब इस तरीके से भी क्वेश्चन बन सकता है आपके सामने। हाँ जी, ठीक है, दो कारें, अब यहां पे टाइम भी पूछ लिया, दो कारें दोपहर 12 बजे एक ही समय में 3.6 किलोमीटर के एक वृत्ताकार पथ का चक्कर लगाना शुरू करती हैं। वे समान बिंदु से चलना शुरू करती हैं और एक ही दिशा में चलनी, एक ही दिशा में चलनी मतलब रिलेटिव स्पीड क्या होगी, relative speed S one minus S two. Car की स्पीड 72 और 90 किलोमीटर पर आवर है। कारें दोबारा कितने समय के बाद मिलेंगी, पुनः किस समय मिलेंगी? तो भाई कार जो है फर्स्ट टाइम कितने समय के बाद मिलेंगे, टाइम बराबर डिस्टेंस, जो हमारा सर्कुलर ट्रैक है वो 3.6 किलोमीटर लंबा है, upon relative speed S one minus S two, नब्बे में से बहत्तर घटाएंगे तो आ जाएगा अठारह, नब्बे माइनस बहत्तर अठारह किलोमीटर पर आवर। तो आंसर किस में आएगा, अठारह दूनी छत्तीस पॉइंट दो आवर, ये सीधा सीधा आवर में आएगा। लेकिन इसको मिनट में कन्वर्ट करना है तो आपको 60 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, यानी कि 12 मिनट। तो 12 मिनट के बाद ये दोनों कारें दोबारा एक दूसरे से मिलेंगी। कारों ने 12 बजे चलना शुरू किया था मेरे प्यारे भी, 12 बजे, क्लियर है। तो 12 बजे के बाद 12 मिनट और लगेंगे, तो बारह बज के बारह मिनट पे दोनों कारें दोबारा जो है एक दूसरे से मिलेंगी। ए ऑप्शन आंसर है। समझ में आ जाएगा? आप बोलोगे हाँ जी सर ये आसान सवाल है। ये बताइएगा दोस्तों, अब सवाल नंबर है आपके सामने यहां पर 14 करो। इस सर्कुलर रनिंग पाथ इस 1225 मीटर इन सर्कमफ्रेंस, एक वृत्ताकार धावक पथ की परिधि जो है वो 1125 मीटर की है। दो लोग, दो लोग एक ही पॉइंट से चलना शुरू करते हैं क्रम से 14.75 किलोमीटर पर आवर और 11.5 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से अपोजिट डायरेक्शन में टहलते हैं, अपोजिट डायरेक्शन में, सेम डायरेक्शन नहीं अपोजिट डायरेक्शन है। पहली बार कब मिलेंगे, पहली बार आपसे पूछा है, तो टाइम बराबर डिस्टेंस, डिस्टेंस कितनी है भाई, सर्कुलर पाथ की परिधि है 1225 मीटर, 1225। अगर अपोजिट डायरेक्शन में है तो रिलेटिव स्पीड होती है बच्चों S1 plus S2। अब 14.75 में 11 जोड़ेंगे तो 14 में 11 जोड़ेंगे 25, और 0.75 में 0.5 जोड़ेंगे तो 1.25, तो आएगा 26.25। ये किलोमीटर पर आवर में आया है, देखिए ये तो मीटर में है, ये किलोमीटर पर आवर में आया है। अगर आपको किलोमीटर पर आवर को मीटर पर सेकंड में बदलना है तो पांच बटे अठारह से मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी, इसको आप भूलेगा मत। तो 26.25 तो किलोमीटर पर आवर में है, मीटर पर सेकंड में बदलना है तो पांच बटे अठारह। या आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही। अब देखिएगा ये सीधा सीधा आंसर किस में आएगा आपका, सेकंड्स में सीधा सीधा आपका आंसर आ जाएगा, लेकिन ऑप्शन मिनट में है देखिएगा तो मिनट में भी कन्वर्ट कर लेंगे, क्या दिक्कत है मेरे प्यारे भाई, ठीक है ना। ये सीधा सीधा आंसर कि आपने स्पीड को मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट कर लिया। अब जैसे 26.25 है, इसकी वजह से कैलकुलेशन बढ़ती है, बढ़ती है ना इसकी वजह से, 26 प्लस पॉइंट दो पांच इस बात का मतलब है, और पॉइंट दो पांच का मतलब होता है बच्चों एक बटे चार, एक बटे चार, यानी कि छब्बीस चौका एक सौ चार प्लस एक, एक सौ पांच बटे चार हो गया। ये ये हो गया जी एक सौ पांच बटे चार। आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये सेकंड में आया है, लेकिन मिनट में कन्वर्ट करना है, सेकंड को मिनट में कन्वर्ट करना है तो आपको 60 से भाग भी देना होगा, यानी कि बटे 60। ये मिनट में आएगा। अब डायरेक्ट जो है आपका आंसर मिनट में ही आएगा। समझ में आया? आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही, समझ में आया है, ठीक है जी, यस और नो। सेकंड को मिनट में कन्वर्ट करना है तो आपको 60 से भाग भी देना पड़ेगा। अब 4 से जो 60 है आपका 15 बार चला जाएगा, ठीक है। अब यहां पे मेरे दोस्तों 5 से तो काटना ही है जी, या 21 से भी काट सकते हैं पहले को कि नीचे 105 आ रहा है, तो पांच दो दो चार और एक पांच और पांच दस नहीं, ये तो इससे तो नहीं कटेगा। 3 से तीन पंजे पंद्रह और मेरे दोस्तों ये तीन छिंग अट्ठारह, पर 3 से इसको काटेंगे तो 35 बार जाएगा, 35 बार, और ये तीन दूनी छह, तीन दूनी छह। आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही। अब नीचे मेरे दोस्तों यहाँ पे पांच पच्चे पच्चीस है, तो पच्चीस चौका सौ, पच्चीस निम्मा दो सौ पच्चीस, सात सत्ते उनचास और सात पंजे पैंतीस। आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही। तो कितना आएगा भाई, सात दूनी चौदह, चौदह बटे पांच आएगा, चौदह बटे पांच का मतलब टू पॉइंट एट मिनट। तो टू पॉइंट एट मिनट के बाद यानी कि बी ऑप्शन करेक्ट है, ये पहली बार एक दूसरे से मिलेंगे। थोड़ा सा कैलकुलेटिव है लेकिन कोई ज्यादा है नहीं। आगे चलेंगे, ये बताओ सवाल नंबर 15, सीएचएसएल के पेपर का सवाल है ये 2021 का, बहुत बेहतरीन सवाल है, बताइएगा कौन करेगा। ए और बी 1200 मीटर परिमाप वाले एक वृत्ताकार पथ पर अलग-अलग स्पीड से दौड़ते हैं ए और बी। यदि वो एक ही टाइम पर एक ही स्थान से चलना शुरू करते हैं लेकिन अपोजिट डायरेक्शन में, ए और बी एक पॉइंट से चलना शुरू करे हैं, एक ही साथ दौड़ना शुरू किया लेकिन अपोजिट डायरेक्शन में दौड़ते हैं, वे पहली बार 3 मिनट में मिलते हैं। पहली बार कितने समय मिलते हैं? 3 मिनट में मिलते हैं। बी की स्पीड 10.8 किलोमीटर पर आवर है, तो ए की स्पीड क्या होगी? किलोमीटर पर आवर में ही आपको बताना है। आंसर आपके सामने है, बताओ मेरे प्यारे भाई। कुछ भी नहीं सवाल में भाई। डिस्टेंस बराबर, डिस्टेंस बराबर रिलेटिव स्पीड गुणा टाइम, रिलेटिव स्पीड गुणा टाइम। आप बोलोगे जी सर। अब 1200 मीटर का सर्कुलर ट्रैक है, 1200 मीटर को किलोमीटर में लिखेंगे 1.2 किलोमीटर, सब कुछ किलोमीटर में कन्वर्ट कर लेते ना। 1200 मीटर को हजार से भाग दे दीजिएगा, एक किलोमीटर में आ गया। रिलेटिव स्पीड, भाई ए की स्पीड को मैंने ए मान लिया कि ए की स्पीड ए है, क्योंकि डायरेक्शन अपोजिट है तो रिलेटिव स्पीड होगी S one plus S two. B की स्पीड है टेन पॉइंट आठ किलोमीटर पर आवर, गुणा टाइम कितने समय के बाद मिले, तीन मिनट। तीन मिनट को आवर में कन्वर्ट करना है तो साठ से भाग देना होगा, ठीक है ना, यानी कि एक बटे बीस घंटे, तो इंटू एक बटे बीस आ गया। बीस की जब वन पॉइंट टू में गुणा हो जाएगी तो चौबीस, तो चौबीस माइनस टेन पॉइंट एट कितना आ गया मेरे दोस्तों, तेरह दशमलव दो। तो ए की जो स्पीड है तेरह दशमलव दो किलोमीटर पर आवर आ गई और ये सवाल का आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन। कर पाएंगे? आप बोलोगे जी ये आसान सवाल है, ये बताइएगा। सवाल नंबर है आपके सामने यहां पर सोलह। जितना मैंने करवा दे उसके बाद आपको जीवन में कभी दिक्कत नहीं आएगी इस टाइप के सवालों में। In a circular race of पांच हजार मीटर, पांच हजार मीटर की एक CIRCULAR RACE है जो कि सेम पॉइंट से शुरू होती है। दो इसमें कंटेस्टेंट है ए और बी, छत्तीस और चौवन की स्पीड से दौड़ते हैं। डिफरेंस आपको बताना है टाइम का, जब वो फर्स्ट टाइम मिलते हैं अपोजिट डायरेक्शन में और सेम डायरेक्शन में। देखिए इस एक सवाल में आपसे दोनों ही सवाल पूछ लिए, प्रीवियस ईयर का ही सवाल है। देखिएगा मेरे दोस्तों, अगर दो कंस्टेंट्स, जो विरोधी हैं वो अपोजिट डायरेक्शन में चलते हैं और सेम डायरेक्शन में चलते हैं तो उनको जो टाइम लगेगा उस टाइम का डिफरेंस पूछा है। अगर अपोजिट डायरेक्शन में चलते हैं तो टाइम कितना लगेगा मेरे दोस्तों, जवाब दीजिएगा। तो टाइम बराबर होगा डिस्टेंस अपॉन पांच हजार मीटर की रेस है बटे रिलेटिव स्पीड। लेकिन रिलेटिव स्पीड जो होगी वो अपोजिट डायरेक्शन में S one plus S two होगी, यानी कि छत्तीस प्लस चौवन नब्बे है, एक किलोमीटर पर आवर है। मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करने के लिए पांच बटे अठारह, तो अठारह पंजे नब्बे है, तो ये पच्चीस से मेरे दोस्तों पांच पच्चीस पच्चीस, पच्चीस दूनी पचास, दो सौ सेकंड का। दो सौ सेकंड के बाद ये दोनों लोग मिलेंगे जब ये अपोजिट डायरेक्शन में चलेंगे। अगर ये दोनों लोग समान दिशा में दौड़ेंगे तो कितना टाइम लगेगा, टी डैश, टाइम बराबर डिस्टेंस तो पांच हजार मीटर ही रहेगी, बटे रिलेटिव स्पीड जो होगी बच्चों वो क्या आ जाएगी, S one minus S two, छत्तीस माइनस चौवन कितना आ जाएगा डिफरेंस चौवन और छत्तीस का अठारह, मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करना है तो पांच बटे अठारह हो जाएगा। तो भाई इससे कैंसिल आउट हो गया, तो एक हजार सेकंड, वन थाउजेंड सेकंड के बाद ही मिलेंगे अगर ये दोनों लोग सेम डायरेक्शन में दौड़ते हैं। पूछा क्या है, यदि वे विपरीत दिशा में और समान दिशा में दौड़ते हैं तो दोनों स्थितियों में ट्रैक पर उनके पहली बार मिलने का जो समय उसका अंतर बताओ। अपोजिट डायरेक्शन में दो सौ सेकंड के बाद मिलेंगे, सेम डायरेक्शन में हजार सेकंड के बाद मिलेंगे। दोनों के बीच का डिफरेंस पूछा है, दोनों के बीच का डिफरेंस आठ सौ सेकंड आ गया। बी ऑप्शन सवाल का आंसर है। कर पाएंगे?
मुझे लगता है कि आप इस टाइप के सवाल को कर पाएंगे, ये बताइएगा। सवाल नंबर है 17। ये सवाल मेरे दोस्तों CHSL 2021 के पेपर का है, one of the best quality question circular track का, ठीक है ना। बड़े एग्जामों में भी ये सवाल आता है, थोड़ा कैलकुलेटिव कर देते हैं डाटा को। और ये सवाल आज के सीजीएल के 2023 की 17 जून की सेकंड Shift में पूछा गया है ये वाला आज, ठीक है। अभी 2 घंटे पहले पेपर है जब उसमें ये पूछा गया है सवाल, ठीक है जी। जरा करो इस सवाल को। ए, बी और सी एक ही पॉइंट से क्रम से 3, 5 और 6 मीटर पर सेकंड की स्पीड से एक ही समय पर 900 मीटर लंबाई वाले एक वृत्ताकार ट्रैक के परितः दौड़ना शुरू करते हैं। ए और बी एक ही डायरेक्शन में दौड़ते हैं जबकि सी उन दोनों के अपोजिट डायरेक्शन में दौड़ता है। पहली बार कितने समय के बाद मिलेंगे? वेरी वेरी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन। देखिएगा ये एक सर्कुलर ट्रैक है, सर्कुलर ट्रैक कितना लंबा है? तो आप कहोगे सर ये सर्कुलर ट्रैक तो 900 मीटर के लंबा है, 900 मीटर। अब यहां से तीन लोग दौड़ना शुरू करते हैं, ए, बी और सी, है भाई। अब ए और बी जो हैं वो दौड़ रहे हैं 3 और 5 मीटर पर सेकंड की स्पीड से सेम डायरेक्शन में। ए 3 मीटर पर सेकंड की स्पीड से और बी 5 मीटर पर सेकंड की स्पीड से सेम डायरेक्शन में। आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही, कोई परेशानी नहीं है, ठीक है। जबकि सी जो है, सी एक ऐसा बंदा है जो इसी पॉइंट से दौड़ना शुरू किया, इसी पॉइंट से, सेम इसी पॉइंट से, लेकिन सी दौड़ता है ए और बी के अपोजिट डायरेक्शन में 6 मीटर पर सेकंड की स्पीड से। तो पूछा तीनों लोग एक साथ कितने समय के बाद मिलेंगे? स्टार्टिंग पॉइंट पर नहीं, तीनों लोग एक साथ कितने समय के बाद मिलेंगे आपसे पूछा है। स्टार्टिंग पॉइंट पर पूछा तो सीधा सीधा एलसीएम ले लेते। बताओ, देखो मेरे दोस्तों, आप मुझे ये बताओ, ध्यान से सुनेगा कि ए और सी, ए और सी एक दूसरे से कितने टाइम के बाद मिलेंगे? ए और सी। बी को अभी भूल जाओ कि बी है ही नहीं भाई, ए इस डायरेक्शन में दौड़ रहा है, सी उसके अपोजिट डायरेक्शन में, बी अभी है ही नहीं, ए इस डायरेक्शन में, सी उसके अपोजिट डायरेक्शन में, कितने समय के बाद मिलेंगे? तो टाइम बराबर डिस्टेंस है 900, ए और सी अपोजिट डायरेक्शन में, रिलेटिव स्पीड हो जाएगी ए और सी की, ए की स्पीड 3 है और इसकी 6, तीन बट तीन प्लस छह नौ, यानी कि ए और सी 100 सेकंड के बाद एक दूसरे से मिलेंगे। ए और सी 100 सेकंड के बाद, ए और सी 100 सेकंड के बाद एक दूसरे से मिलेंगे, यानी कि ए और सी ऐसे लोग हैं जो हर 100 सेकंड के बाद एक दूसरे से मिलेंगे। इसी तरीके से अगर मैं आपसे ये देखूं कि ये ए और सी का हो गया, मैं ए और बी का देख लेता हूं। है भाई, किन्हीं भी दो लोगों का कॉम्बिनेशन बिठा लो, किन्हीं भी दो लोगों का, इच्छा आपकी कि ए और बी एक दूसरे से कितने समय के बाद मिलेंगे, ए और बी। तो भाई ए और बी तो सेम ही डायरेक्शन में है ना, सेम ही डायरेक्शन में ए और बी तो भाई सर्कुलर ट्रैक कितना है, 900 मीटर लंबा है, ए और बी सेम डायरेक्शन में है दोनों, तो सेम डायरेक्शन में कितने समय के बाद मिलेंगे है भाई, सेम डायरेक्शन में relative speed S one minus S two, पांच माइनस तीन दो, तो नौ सौ बटे दो आ गया साढ़े चार सौ सेकेंड के बाद।
यानी कि मेरे प्यारे भाई अब सवाल में यह पूछा गया है कि तीनों लोग एक साथ कितने समय के बाद मिलेंगे, तीनों लोग, तो टाइम होगा इन दोनों का एलसीएम, यानी कि 100 सेकंड और 450 सेकंड का एलसीएम। भाई साहब ए और सी हर 100 सेकंड के बाद मिलते हैं एक दूसरे से, ए और सी हर 100 सेकंड के बाद, ए और बी, ए और बी हर 450 सेकंड के बाद मिलते हैं। मतलब जैसे ए और सी की मुलाकात हर 100 सेकंड के बाद हो रही है और ए और बी की मुलाकात हर 450 सेकंड के बाद हो रही है, तो एक ऐसा टाइम इंटरवल ढूंढो जो 100 से भी कटता हो, 450 से भी कटता हो। एक ऐसा टाइम इंटरवल जो 100 से भी कटे और 450 से भी कटे, वो टाइम ऐसा होगा जहां मुलाकात ए और सी की भी होगी, जहां मुलाकात ए और बी की भी होगी, यानी कि तीनों लोगों की मुलाकात हो जाएगी। तो ऐसा जो टाइम होगा वो 100 और 450 का एलसीएम यानी कि 900 सेकंड आएगा। 100 और 450 दोनों से कटने वाला 900 सेकंड यानी कि 15 मिनट, 60 से भाग देंगे 15 मिनट आएगा। इस सवाल का आंसर आप बोलोगे सर बहुत बढ़िया। तो किसी भी मेरे दोस्त यहाँ पे एक आदमी को कॉमन रख के आप केस निकाल लीजिए, फिर उसका आप एलसीएम कर लीजिए। बेहतरीन सवाल है, ट्रिकी, ये बताइएगा। सवाल नंबर 18 करो। ये सवाल भी सीएचएसएल के पेपर में पूछा गया है 2021 में। One of the best quality question circular track का। जरा दिमाग लगाओ बच्चों, दिमाग। पहले मैं इस सवाल को आपको बेसिक से बताऊंगा, फिर मैं इसका शॉर्टकट भी समझाऊंगा जी। अंजलि और बबीता एक सर्कुलर ट्रैक पर दौड़ रहे हैं अपोजिट डायरेक्शन में, सेम टाइम में, सेम पॉइंट से। उनकी स्पीड 8 और 6 रेस्पेक्टिवली। अंजलि और बबीता दो लड़कियां हैं, वो सेम टाइम पर चलना शुरू करती हैं मेरे दोस्तों अपोजिट डायरेक्शन में 8 और 6 की स्पीड से। यदि वृत्ताकार ट्रैक की लंबाई, सर्कुलर ट्रैक की लंबाई जो है वो 960 मीटर है, तो अगली मुलाकात शुरुआती बिंदु पर होने से पहले वो अलग-अलग मिलन बिंदुओं पर कितनी बार मिलेंगी? मेरी बात को सुनना। दो लड़की हैं अंजलि और बबीता, उनकी स्पीड, अंजलि की स्पीड 8 मीटर पर सेकंड है, बबीता की स्पीड 6 मीटर पर सेकंड है। वो एक ही टाइम पे चलना शुरू करी हैं, एक ही बिंदु से चलना शुरू करी हैं, लेकिन अपोजिट डायरेक्शन में चल रही है दोनों लोग अपोजिट डायरेक्शन में। तो पूछा है कि स्टार्टिंग पॉइंट पर उनकी मुलाकात होने से पहले, सपोज यहां से चलना शुरू किया उन्होंने, यहां से, अभी अंजलि, अंजलि इस डायरेक्शन में, बबीता इस डायरेक्शन में, ठीक है, 6 और 8 की स्पीड से। स्टार्टिंग पॉइंट पर एक साथ मिलने से पहले वो कितनी बार अलग-अलग बिंदुओं पर एक दूसरे से मिली होंगी, बताओ जल्दी से। तो देखो एक बात का जवाब दो, ये अंजलि और बबीता फर्स्ट टाइम कितने समय के बाद मिलते हैं? फर्स्ट टाइम जवाब दीजिएगा, अंजलि और बबीता फर्स्ट टाइम कितने समय के बाद मिलते हैं? तो फर्स्ट टाइम मिलेंगे मेरे प्यारे भाई, इस सर्कुलर ट्रैक 960 मीटर लंबा है, अपॉन मेरे दोस्तों यहां से रिलेटिव स्पीड। रिलेटिव स्पीड कितनी हो जाएगी, S one plus S two, आठ और छह चौदह, नौ सौ साठ बटे चौदह सेकंड के बाद फर्स्ट टाइम जो है एक दूसरे से मिलेंगी। फर्स्ट टाइम 960 बटे चौदह सेकंड के बाद ये दोनों लोग एक दूसरे से मिलेंगे, या फिर हम इसको 400 ऐसे ही रहने देते हैं। यानी कि अंजलि और बबीता हर 960 बटे चौदह सेकंड के बाद एक दूसरे से मिलते रहेंगे। पहले 960 बटे चौदह सेकंड के बाद मिल गए, फिर दोबारा 960 बटे चौदह सेकंड के बाद कहीं मिलेंगे, फिर दोबारा 960 बटे चौदह सेकंड के बाद मिलेंगे। हर 960 बटे चौदह सेकंड के गैप पे दोनों लोग मिलेंगी। आप ये बताओ कि स्टार्टिंग पॉइंट पर मिलने में दोनों को कितना समय लगेगा? स्टार्टिंग पॉइंट पर भाई अंजलि की स्पीड 8 मीटर पर सेकंड है, तो 960 मीटर कवर करने में अंजलि को कितना समय लगेगा? 960 बटे आठ, 120 सेकंड। तो अंजलि एक राउंड पूरा करती है 120 सेकंड में। बबीता की जो स्पीड है वो 6 मीटर पर सेकंड है, तो बबीता को 960 मीटर का रास्ता कवर करने में 6 की स्पीड से कितना समय लगेगा? 160। ये समय लगेगा 160 सेकंड। आप बोलोगे हाँ जी सर। तो मैं कह सकता हूं कि अजय, ये अनीता, अंजलि और बबीता जो हैं 120 और 160 का एलसीएम 480, 480 सेकंड के बाद वापस स्टार्टिंग पॉइंट पर मिलेंगी। तो अंजलि और बबीता टोटल 480 सेकंड के बाद स्टार्टिंग पॉइंट पर वापस आएंगी। लेकिन पूछा है कि इस समय के दौरान, इस 480 सेकंड का जो समय, इस समय के दौरान स्टार्टिंग पॉइंट पर मिलने से पहले वो अलग-अलग पॉइंट पर कितनी बार मिली हैं। तो आप मुझे बताइएगा कि ये दोनों लड़कियां हर 960 बटे चौदह सेकंड में जो है एक दूसरे से मिलती हैं, तो 480 सेकंड में एक दूसरे से कितनी बार मिले होंगी? इसको 960 बटे चौदह से भाग दे दीजिएगा, तो भैया ये पूरा 2 और चौदह बटे दो यानी कि 7 बार चला गया, 7 बार। अगर दशमलव में आता तो हम दशमलव को इग्नोर कर देते, केवल इंटीजर पोर्शन लेते, 7 बार। ए ऑप्शन आंसर है। तो ये सवाल का पूरा बेसिक है कि भाई हमने पता लगा लिया कि दोनों लोग स्टार्टिंग पॉइंट पर कितने समय के बाद मिली, 480 सेकंड के बाद, जबकि हर 960 बटे चौदह सेकंड के बाद एक दूसरे से मिलती हैं, तो 480 सेकंड में कितने समय के बाद मिली होंगी, डिवाइड कर दो। ये हो गया इसका बेसिक। अब पेपर में आपको ये सवाल दोबारा से आएगा, बेसिक नहीं करना है मेरे दोस्तों, ठीक है ना, बेसिक नहीं करना है। शॉर्टकट बताता हूं मेरे दोस्तों, शॉर्टकट। दो लड़कियां, उनकी स्पीड का रेशियो दिया है, अभी अंजलि की स्पीड 8 है, बबीता की स्पीड 6, स्पीड का रेशियो निकालो। स्पीड का रेशियो कितना है, चार रेशियो तीन, स्पीड का रेशियो चार रेशियो तीन। आपसे पूछा जाए सेम सवाल कि सेम डायरेक्शन में और अपोजिट डायरेक्शन में, दो क्वेश्चन यहां से बन सकते हैं कि भाई दो दो लड़कियां, उनकी स्पीड का रेशियो चार रेशियो तीन है, एक सर्कुलर ट्रैक पे दौड़ रही, मुझे कोई मतलब नहीं, वो अपोजिट डायरेक्शन में दौड़ रही है, अपोजिट डायरेक्शन में। पूछा है स्टार्टिंग पॉइंट पर मिलने से पहले, है ना, वापस शुरुआती बिंदु पर मिलने से पहले एक दूसरे से कितनी बार मिलेंगी, तो एक दूसरे से कितनी बार मिलेंगे, अगर अपोजिट डायरेक्शन में है तो इन दोनों को जोड़ दो साथ, अगर सेम डायरेक्शन में मेरे दोस्तों तो इन दोनों को घटा दो एक, ठीक है। वैसे भी अगर सेम डायरेक्शन में दोनों लोग दौड़ेंगे मेरे दोस्तों तो एक ही बार जो है वो मिलेंगे, बात समाप्त। अगर ये सेम में होता तो डिफरेंस करना है, अपोजिट डायरेक्शन में होता तो जोड़ना है। दिस इज जबरदस्त shortcut to solve this kind of question. समझ में आया? तो ये था आपका पूरा सर्कुलर रेस का कंसेप्ट। हर एक वैरायटी का, हर एक लैंग्वेज का सवाल मैंने आपको करवाया। आपको कैसा लगा ये कमेंट में जरूर बताएं, और क्या आपको इस लेक्चर को देखने के बाद आपसे सवाल हो पा रहे हैं वो भी मुझे जरूर बताएं। इसको अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। हमारे Telegram Channel को जरूर ज्वाइन कर ले सभी लोग, डिस्क्रिप्शन में लिंक पड़ा हुआ है, और मैथ्स बाय Gagan प्रताप जो वो Telegram Channel का नाम है। बाय।